Top four best phone under thirty five thousand rupees. तो थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का जो बजट रेंज है ना, ये काफ़ी ज़्यादा कॉम्पिटेटिव और अग्रेसिव बजट रेंज है, जहाँ पर आपको लगभग हर एक स्मार्टफोन कंपनी की तरफ से एक से बढ़कर एक performance centric and allrounder specifications देखने को मिल जाते हैं। चाहे फिर आपको फ्लैगशिप गेमिंग करने के लिए अच्छा खासा प्रोसेसर चाहिए या फिर प्रीमियम फोटोग्राफी करने के लिए अच्छा खासा कैमरा चाहिए, सारे स्पेसिफिकेशंस आपको इस बजट के स्मार्टफोन में देखने को मिल जाते हैं। सो अगर आप भी कंफ्यूज हो तो वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आपको पूरी और सही जानकारी मिल पाए। चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर हम बात करें हमारी लिस्ट के सबसे पहले स्मार्टफोन के बारे में, तो वो हमने रखा है iQOO की तरफ से आने वाला iQOO Neo 9 Pro 5G smartphone. और ये स्मार्टफोन थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ की बजट प्राइस में देखने को मिल जाता है, जो कि इस बजट का one of the best 5G smartphone है, जहां पर आपको परफॉर्मेंस सेंट्रिक स्पेसिफिकेशन तो काफी अच्छे देखने को मिल ही जाते हैं। उसके अलावा आपको कैमरा भी काफी तगड़ा देखने को मिल जाएगा और ओवरऑल स्पेसिफिकेशन भी काफी अच्छी देखने को मिल जाएंगी। तो अगर डिटेल से बात करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 का 3.2 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड एक ऑक्टा कोर 5G processor देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पर आपको एट जीबी रैम सपोर्ट के साथ two hundred fifty six GB तक की इनबिल्ट मेमोरी भी देखने को मिल जाती है। वहीं अगर आप वन ट्वेंटी एट जीबी वाला वेरिएंट लेते हैं तो वो आपको पैंतीस छत्तीस हज़ार रुपीज़ का देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा अगर बात करें इस स्मार्टफोन के बैटरी स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको फिफ्टी वन हंड्रेड एम एच की काफ़ी बढ़िया बड़ी बैटरी देखने को मिल जाती है, जो कि one twenty watt plus charging support करती है। मतलब आपका जो स्मार्टफोन है लगभग बीस से पच्चीस मिनट में zero to hundred percent full charge हो जाएगा। इसके अलावा अगर बात करें वहीं पे इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर six point seven eight inches की एक L T P O AMOLED screen देखने को मिल जाती है, जो कि twelve hundred sixty into twenty eight hundred pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो four hundred fifty three P P I pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको एच डी आर टेन प्लस का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। And for smooth experience and gaming experience को इनहेंस करने के लिए आपको यहाँ पर वन फोर्टी फोर हर्ट्ज तक का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। इसके अलावा अगर एट the end वहीं पे बात करें इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको 50 प्लस एट मेगापिक्सल का डुअल रियर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है विद ओ I S support. और आप यहाँ से ईजिली फोर के क्वालिटी में अपनी वीडियोस को अल्ट्रा एच डी में रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं आपको सामने की तरफ 16 मेगापिक्सल का सोनी I am x nine hundred twenty का एक काफी बढ़िया सेंसर देखने को मिल जाता है। इसके बाद चलिए अब बात कर लेते हैं हमारी लिस्ट के सेकंड नंबर वाले स्मार्टफोन के बारे में, जो कि हमने रखा है रियलमी की तरफ से आने वाला रियलमी का latest G T sixty five G smartphone. और ये रियलमी के जी टी सीरीज से है, मतलब आपको यहाँ पर परफॉर्मेंस स्पेसिफिकेशंस काफी कमाल के देखने को मिलने वाले हैं। तो जिनको भी इस बजट का एक परफॉर्मेंस सेंट्रिक रियलमी की तरफ से आने वाला कोई स्मार्टफोन परचेज करना है, उनके लिए ये स्मार्टफोन बेस्ट चॉइस होगी। तो अगर डिटेल से बात करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए Qualcomm Snapdragon seven plus gen three का टू पॉइंट एट गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड ऑक्टा कोर 5G processor देखने को मिल जाता है, जहां पर आपको एट जीबी रैम सपोर्ट के साथ मैक्सिमम one hundred twenty eight GB तक की इनबिल्ट मेमोरी देखने को मिल जाएगी। वहीं पे अगर बात करें इस स्मार्टफोन के बैटरी स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको फिफ्टी फाइव हंड्रेड एम एच की काफी बढ़िया बड़ी बैटरी के साथ मैक्सिमम 120 वाट तक का सुपर वूक फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाता है। एंड वहीं आपको डिस्प्ले के तौर पर भी 6.78 इंचेस की एक L T P O एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि twelve hundred sixty four into twenty seven hundred eighty pixels की है। और इसके अलावा आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 की प्रोटेक्शन के साथ 120 ट्वेंटी हर्ट्ज तक का मैक्सिमम रिफ्रेश रेट सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा अगर बात करें एट द एंड इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको 50 प्लस एट मेगापिक्सल का डुअल रियर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है विद ओ I S support. और आप यहाँ से मैक्सिमम फोर की क्वालिटी में सिक्सटी एफ पी एस पर इजिली अल्ट्रा एच डी में अपनी वीडियोस को रिकॉर्ड कर सकते हैं। एंड वहीं आपको सामने की तरफ भी 32 मेगापिक्सल का एक काफी बढ़िया सेंसर देखने को मिल जाता है। इसके बाद चलिए अब बात करते हैं हमारी लिस्ट के थर्ड नंबर वाले स्मार्टफोन के बारे में, जो कि हमने रखा है पोको की तरफ से आने वाला Poco F six five G smartphone. और यह स्मार्टफोन आपको अभी के टाइम पे थर्टी थाउजेंड रुपीज की प्राइसिंग में देखने को मिल जाएगा। और इस स्मार्टफोन के साथ जाना भी एक परफेक्ट चॉइस हो सकती है अगर आप पोको का स्मार्टफोन प्रीफर करना चाहते हैं या फिर किसी अदर ब्रांड के साथ आप जाना चाहते हैं तो आप उन ब्रांड्स के साथ भी जा सकते हैं। बट हाँ, अगर आपको पोको पसंद है तो आप इस स्मार्टफोन को कंसीडर करेंगे। अगर स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करी जाए तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए Qualcomm Snapdragon eight S Gen three का थ्री गीगाहर्ट्ज पे क्लॉक्ड ऑक्टो कोर 5g processor देखने को मिल जाता है। इसके अलावा आपको एट जीबी रैम सपोर्ट के साथ मैक्सिमम two hundred fifty six GB तक की इनबिल्ट मेमोरी भी देखने को मिल जाएगी। एंड वहीं अगर बैटरी के तौर पर बात करें तो फाइव थाउजेंड एम एच की काफी बढ़िया बड़ी बैटरी के साथ मैक्सिमम नाइन्टी वाट तक का टर्बो पावर चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और अगर बात करें डिस्प्ले की तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंचेस की एक एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि twelve twenty into twenty seven hundred twelve pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो four hundred forty six P P I pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगी, वन ट्वेंटी हर्ट्ज तक का रिफ्रेश रेट सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। सो ओवरऑल स्पेसिफिकेशंस आपको यहाँ पर भी कमाल के देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा अगर एट द एंड बात करें वहीं पे इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको फोटोग्राफी फीचर्स के तौर पर फिफ्टी प्लस एट मेगापिक्सल का डुअल रियर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है विद ओ I S support. और आप यहाँ से भाई मैक्सिमम फोर की क्वालिटी में सिक्सटी एफ पी एस पर इजिली अल्ट्रा एच डी में अपनी वीडियोस को रिकॉर्ड कर सकते हैं। एंड वहीं आपको सामने की तरफ भी ट्वेंटी मेगापिक्सल का सोनी का एक सेंसर देखने को मिल जाएगा। सो ये रहे टॉप फोर बेस्ट स्मार्टफोन्स जो कि आपको थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज की प्राइसिंग में देखने को मिल जाते हैं। सो आप अपने चॉइस या फिर अपने नीड यूजर्स के बेसिस पर किसी भी स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हैं। So at the end of this video I hope कि आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा और ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रही होगी। सो अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो तो इस वीडियो को सिंपली कर दीजिएगा लाइक और चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। तो तब तक के लिए राधे राधे।